नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कुछ सालों पहले यानी कि 10 मई 2022 को मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका टाइटल था HDFC Mutual Fund के मोबाइल ऐप से Sip कैसे रिडीम करें। तो उस वीडियो के नीचे एक कमेंट आया है और वहां पर पूछा गया है, सर इसमें नॉमिनी ऐड कैसे करें। तो आज की वीडियो में हम लोग यही जानने वाले हैं कि HDFC Mutual Fund Mobile App के द्वारा आप किस तरीके से नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर पर। तो दोस्तों, हम अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर पर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा HDFC Mutual Fund का मोबाइल ऐप हमें यहाँ पर नजर आ रहा है। तो इसको आपको क्लिक करना है और क्लिक करके इसमें लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों, लॉगिन होने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने नजर आ जाएगा। यहाँ पर मैं एक चीज आपको क्लियर कर दूं कि आपके जितने भी फोलियो होंगे, हर फोलियो के लिए आपको अलग-अलग नॉमिनी ऐड करना पड़ेगा, या आप Modify करना चाहते हैं तो Modify करना पड़ेगा, या आप डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट करना पड़ेगा। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया। अभी क्या करना है, यहाँ पर हम चलते हैं, यहाँ पे जो जो तीन लाइनें हैं यहाँ पर हम करते हैं क्लिक। चलिए यहाँ पर क्लिक कर दिया। अभी आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर माई प्रोफाइल का। चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में अभी ये ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने नजर आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर जो फोलियो डिटेल्स लिखा है इसके ऊपर कर देना है क्लिक। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में मेरे केस में आप यहाँ पर देख रहे होंगे तीन अलग-अलग फोलियो नजर आ रहे हैं। सबसे पहला हम काम करते हैं, किसी एक फोलियो पर क्लिक करते हैं। चलिए हम इस पर जैसे क्लिक करते हैं। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में अभी ये ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद में आप देख रहे होंगे इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आ रहा होगा। अभी यहाँ पर नीचे की ओर आपको एक ऑप्शन मिलेगा NOMINEE Details का, और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है ऑप्ट आउट ऑफ नॉमिनी। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर कर देते हैं क्लिक। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस केस में, इस फोलियो वाले केस में यहाँ पर एक भी नॉमिनी ऐड नहीं है। अगर आपको ऐसा दिख रहा है तो यहाँ से आप नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं। कहाँ से? यहाँ से, ये जो नॉमिनेट लिखा हुआ है। चलिए अभी हम यहाँ पर क्लिक करके आपको दिखाते हैं और नॉमिनी ऐड भी यहाँ पर कर लेते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शन में आपको नॉमिनी नेम डाल देना है, पोर्शन कितना परसेंटेज आप एलोकेट करना चाहते हैं। उसके बाद में यहाँ पर नॉमिनी की डीओबी डाल देना है, यहाँ पर नॉमिनी से जो आपका रिलेशन है वो डाल देना है, यहाँ पर नॉमिनी का पैन नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको एड्रेस डाल देना है और उसके बाद में नीचे कंट्री, फिर स्टेट, फिर सिटी, फिर पिन नंबर डालना है और उसके बाद में डन पर कर देना है क्लिक। चलिए ये सारा काम हम करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारी डिटेल्स डाल दी हैं। तो अभी सिंपली हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर ये जो डन लिखा हो इस पर करने वाले हैं क्लिक। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए क्या लिख करके आ रहा है, इसको ध्यान से देख लीजिए।
यहाँ पर आपको डालना है ईमेल आईडी बिलोंग्स टू और ये जो मोबाइल नंबर दिख रहा है ये मोबाइल नंबर बिलोंग्स टू। चलिए इसको हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे, हम यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे और उसके बाद में नीचे की ओर आप देखिए तो आपका यहाँ नॉमिनी का नेम आ जाएगा, यहाँ पर रिलेशनशिप आ जाएगा, यहाँ पर परसेंटेज आ जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद में अभी हम यहाँ पर सबमिट पर कर देंगे क्लिक। चलिए हम यहाँ पर कर देते हैं क्लिक। सबमिट पर क्लिक करने के बाद में अभी आपको ये बोल रहा है टर्म एंड कंडीशंस में I have read and understood of investment, तो यहाँ एग्री पर कर देंगे क्लिक। चलिए हमने एग्री पर कर दिया है क्लिक। अभी ओटीपी आएगा आपकी ईमेल आईडी पर भी और मोबाइल नंबर पर भी। तो ओटीपी आ गया है, यहाँ से हमने इसको कर लिया कॉपी। कॉपी करने के बाद में यहाँ पर कर देते हैं इसको पेस्ट। पेस्ट कर दिया, ठीक है। और पेस्ट करने के बाद में जो सबमिट का ऑप्शन है इस पर हम कर देंगे क्लिक। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर लिखा है nominee details have been registered successfully. ठीक है, यहाँ पर हमारे पास में मैसेज वगैरह भी आ गया है। तो अभी चलिए एक बार देख लेते हैं कि वहां पर क्या स्थिति है। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से हमारा उसी पेज पे पहुंच गया है और यहाँ पर अभी हम नॉमिनी डिटेल्स पर क्लिक करके देखते हैं कुछ अपडेट हुआ है या बाद में अपडेट होगा। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि तुरंत का तुरंत ही हमारा ये अपडेट हो गया है। तो इस तरीके से आप कोई नया नॉमिनी अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको अपना जो नॉमिनी है उसमें कोई परिवर्तन करना है, उसका नेम को Modify करना है, यानी कि आपको किसी को आपने पहले नॉमिनी बना रखा है उसकी जगह आप कोई नया नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो वो किस तरीके से होगा, चलिए उसको देख लेते हैं। तो अभी हम फिर से यहाँ से चले जाते हैं बैक, ठीक है, और बैक चले जाते हैं। अभी हम सबसे जो लास्ट वाला हमारा ये फोलियो है यहाँ पर करेंगे क्लिक। चलिए यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद में अभी ये ओपन हो रहा है, ओपन होने देते हैं। फिर से हम जाएंगे कहाँ पर, ये NOMINEE Details में जाएंगे, यहाँ पर चले गए। तो यहाँ पर मेरा एक नॉमिनी पहले से पड़ा हुआ है। इस नॉमिनी को मैं Modify करना चाहता हूँ, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो पेंसिल जैसा बटन बना हुआ है इस पर कर देंगे क्लिक। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर नेम या जो भी डिटेल्स हैं उसको आपको डालना है और डालने के बाद में डन पर क्लिक करना है। चलिए ये भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर भी मैंने सारी डिटेल डाल दी है। अभी सीधे हम डन वाला जो ऑप्शन है इस पर कर देंगे क्लिक। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। अभी फिर से हमें जो प्रोसेस हमने पहले किया था, यहाँ ईमेल आईडी बिलोंग्स टू और मोबाइल नंबर बिलोंग्स टू, इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। और सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर ड्रॉप डाउन पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पे भी ड्रॉप डाउन पर क्लिक करें, यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे और उसके बाद में सिंपली अभी सबमिट पर कर देंगे क्लिक। चलिए सबमिट पर क्लिक करते हैं और उसके बाद में एग्री पर क्लिक कर देंगे। चलिए एग्री पर क्लिक कर देते हैं और उसके बाद में यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा। चलिए ओटीपी को आने देते हैं, इसको हम ऑटो फिल कर देते हैं। चलिए अभी ऑटो फिल, इसको उठा लो भाई। अब सिंपली सबमिट पर कर देंगे क्लिक। चलिए सबमिट पर हम क्लिक करते हैं।
और सबमिट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर क्या लिख करके आ गया है, nominee details have been registered successfully. ठीक है, चलिए अभी हम क्या करते हैं, फिर से आपको बैक जाके दिखा देते हैं कि हमारा ये तुरंत का तुरंत Modify हुआ है कि नहीं। जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से हमारा उसी पेज पे आ गया है। NOMINEE Details में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए तुरंत का तुरंत ही Modify हो गया है। अब जो आखिरी चीज है इसके बारे में वो थी, मैंने बता रखा था कि हम डिलीट करना भी सीखेंगे। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है, सीधे आपके सामने यहाँ पर डिलीट का बटन दिख रहा है ना, कोई भी फोलियो आप सेलेक्ट कर लीजिए, मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। फिर से बैक चला जाता हूँ और मैं इसको मान लीजिए फिर से इसी को क्लिक करता हूँ जो अभी मैंने Modify किया है। और फिर से यहाँ पर हम NOMINEE Details में जाते हैं और उसके बाद में ये जो डिलीट वाला बटन आपको ये वाला दिख रहा है ना, ये वाला, इस पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर क्या लिख करके आ रहा है, opt out of nominee declaration, इस पर आपको कर दीजिए क्लिक। क्लिक करने के बाद में फिर से आपको वही काम करना है, ईमेल आईडी है ये belongs to self, mobile number belongs to self, और यहाँ पर जो बॉक्स बना है यहाँ पर आपको ऐसे टिक का निशान ऐसे लगा देना है। फिर आपको इसको ऊपर की ओर सरका देना है और जैसे ही आप ऊपर की ओर सरकाएंगे यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पर कर दीजिए क्लिक। क्लिक करने के बाद में फिर से हमारे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा, इस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल लेना है। इसने ऑटोमेटिक ओटीपी हमारा उठा लिया है और यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो पहले नॉमिनी यहाँ पे लिख करके आ रहा था वो गायब हो चुका है। तो इस तरीके से आप ये तीनों काम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, यानी कि आप अपना जो नॉमिनी है उसको ऐड कर सकते हैं, आप एग्जिस्टिंग नॉमिनी को Modify कर सकते हैं, और तीसरा काम आप क्या कर सकते हैं कि जो भी आपने नॉमिनी बना रखा है उनको हटा भी सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि जिन्होंने ये कमेंट किया था उनको अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा और उनके इस प्रश्न से और भी लोगों की काफी हेल्प हो जाएगी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।